इस सबसे प्रांतना है बले नीचे बैठना पड़े लेकिन अगर आप बैठें को तो अच्छा होगा इधर इधर से मेरे साथ्यों से आग रहे हैं आप यहां सुनाई देता है मेरी बात सुनाई देती हैं इधर आप प्रबंदक उस तरफ देखे भाई तोड़ी जगा कम पड़ रही हैं मेरी सबसे प्रांतना है बले नीचे बैठना पड़े लेकिन अगर आप बैठें को तो अच्छा होगा इधर इधर से मेरे साथ्यों से आग रहे हैं आप यहां सुनाई देता है मेरी बात सुनाई देती हैं ज़र आप प्रबंदक उस तरफ देखे भाई जगा नहीं है तो किरपा करके आप कहीं पर भी नीचे बैठ जाईए भारत माता की भारत माता की राष्ट्री अदिवेशन में यहां उपस्तित और देश की कौने कौने से जुड़े प्रतेग भाजपा कायरकरता का मैं अभिनंदन करता हूँ भाजपा का कायरकरता साल के हर दिन चौबिसो घंटे देश की सेवा के लिए कुछ न कुछ करता ही रहता है लेकिन अब अगले सो दिन नई उर्जा नया उमंग नया उत्सा नया विश्वास नए जोश के साथ काम करने का है आज अठारा फरवरी है और इस कालकर्ण में जो युवां अठारा वर्ष के पड़ाव पर पहुंचे हैं वो देश की अठारवी लोगसभा का चुनाव करने वाले हैं अगले सो दिन हम सब को जुट जाना है हर नए बोटर तक पहुंचना है हर लाभारती तक पहुंचना है हर वर्ग हर समाज हर पंद परंपरा सब लोगे के पास पहुंचना है हमें सब का विश्वास हांसिल करना है और जब सब का प्रयास होगा तो देश की सेवा के लिए सबसे जादा सीटे भी बीजेपी को ही मिलेगी और आज मैं कल मुझे पदादिकारियों के साथ बैठने का आफसर मिला मैं नग्दाजी को और उनकी पूरी टीम को और आप सब को बधाई देता हूं जब मैं पदादिकारियों की बैठक में साल भर के काम का रिपोर्टिंग सुन रहा था मैं सचमुच में इतना प्रभावित हुआ कि भाजपा के कार करता हूं सत्ता में रहने के बावजुद भी समाच के लिए इतना करते हैं दिन रात दोड़ते हैं संकटों के बीज भी करते हैं और सिर्फ और सिर्फ भारत मा की जय के लिए करते हैं यह दोड़ीन में जो चर्चा हुआ विचार विमर्ष हुआ है देश के उजवल भविश्य को लिए हमारे संकटों को द्रड करने वाली हर बाते हुई है मैं भव्य आयोजन के लिए प्रेरक विश्वों के लिए आप सबको भी देश पर के कार करता हूँ को भी नद्याजी के माध्यम से सबका अभिनंदन करता हूँ साथियों आज मैं समस्त देश वास्यों की तरप से संत शिरोमनी आचार्य स्री एक सो आठ पुझ्य विद्या सागर्जी महाराज को स्रद्धा पुरवक आदर पुरवक नमन करते हुए स्रद्धांजली देता हूँ उनके संवलेखन समाधिस्त होने की सूचना मिलने के बाद उनके अनिवाई शोक में हैं हम सभी शोक में हैं और मेरे लिए तो यह एक व्यक्तिकत छती जैसा है वर्षों तक मुझे व्यक्तिकत रुप से अनेक बार उनसे मिलने का उनके दर्शन करने का उनके मार्दर्शन प्राप्ता करने का आउसर मिला है कुछी महेने पहले ऐसा ही मन कर गया था मेरे प्रवास कारकम को बदल करके बहुत सुबह सुबह में उनके पांस पहुँच गया था तब पता नहीं था कि मैं दुबारा उनके दर्शन नहीं कर पहुँगा यह मेरा सब भागे रहा है कि पिछले पचास से भी ज्यादा वर्षों से मुझे देश के घणमान्या अध्यात्मिक मुर्थियों के निकट रहने का उनके आशिर्वात पारने का अवसर रहा है और इसलिए मैं उस अध्यात्मिक जगत की उस शक्ति को भलीपाती जानता हूँ समझता हूँ अनुभव करता हूँ आपको सुरकर के अशिर होगा कि वे तो दिगंबर परंपरा से थे उनका जीवन कैसा होता है मैं जानते हैं लेकिन शायद ही कोई ऐसी महत्वपुन घटना ऐसी नहीं होगी या मेरी तरफ से कुछ महत्वपुन किसी काम में मेरा संबंध आया हो 24 गंटे के भीतर भीतर उसका एनालिसिस करके मुझे उनका संदेश आता था एने कितने जागरुक थे और अपनी विराट अध्यत्म के आत्रा है और उसके बाद भी वो हम सब को हमेशा परणा देते रहे हैं जीवन भर उतनी संब्यता के साथ उनका लोगों को मिलना उन्होंने हमारे युवाओं को परंप्राओं से जोड़ा गरीबों तक सिक्षा और स्वास्त की सुविधाएं पहुचाए उनका पूरा जीवन उस व्यक्त के लिए प्रेणा जसा है जिसने गरीबों और वन्चितों के लिए काम करने का संकल्प लिया है आज जब भारत प्रगती के पत्पर आगे बढ़ रहा है मुझे विश्वाथ है कि उनके सिध्धान और उनका अशिर्वाद ऐसे ही भारत भूमी को प्रेणा देता रहेगे साथियों पिछले दस वर्सों में भारत ने जो गत्ती हांसिल की है बड़े लक्षों को प्राप्त करने का जो होसला पाया है यह भुद्पुर्व है साथियों और इसलिए ने कि मैं कह रहा हूँ दुनिया गाजे बाजे के साथ बोल रही है भारत ने आज हर छेत्र में जो उंचाई हासिल की है उत्रहर देश बासी को एक बड़े संकल्प के साथ जोड दिया है और यह संकल्प है विक्षिद भारत का अब देश न छोटे सपने देख सकता है और देश न अब छोटे संकल्प ले सकता है सपने भी विराथ होंगे संकल्प भी विराथ होंगे और यह हमारा सपना भी है हम सब का संकल्प भी है कि हमें भारत को विक्षिद बनाना और इसमें अगले पांच वर्षों की बहुत बड़ी भूमिका होने जा रही है अगले पांच साल में भारत को पहले से भी कई गुना तेजी से काम करना है अगले पांच साल में हमें विक्षिद भारत की तरफ एक लंबी छलांग लगानी है लेकिन भाई और बैनों सारे लक्षों की प्राप्ति के लिए पहली शर्ट है सरकार में भाजपा की जोड़दार वापसी आज विपश के नेता भी एंडिये सरकार चार सो पार के नारे लगा रहे हैं और एंडिये को चार सो पार कराने के लिए भाजपा को तीन सो सत्तर का माइल स्टोन पार करना ही होगा साथियों कई बार लोग मुझसे कहते हैं मुझे कहते रहते के अरे मोदी जी आपने इतना तो सब कच्छा कर लिया जो बड़े-बड़े संकल्प आप में लिए वो तो पूरे कर लिए हैं अब क्यों इतनी भागदोर करने हैं साथियों पुरा देश मानता है दस साल का बेदा कारकाल और पचीश करोड लोगों को गरीवी से बाहर निकालना ये सामान्य उपलब दिन नहीं है पुरा देश मानता है हमने देश को महा गोटालों और आतंकी हमलों के खौप से मुक्ति दिलाई है पुरा देश मानता है हमने गरीब और मिडल कास का जीवन बहतर करने का प्यास किया है लेकिन जो लोग सोचते हैं या बहुत हो गया ऐसा सोचने वालों को मैं एक पुरानी गटना जुरूर बताना चाहूँगा एक बार एक बहुत बड़े नेता मुझे मिले मेरे प्रधान मंत्री पत के दूसरे कारखाग पर बोले मोदी जी प्रधान मंत्री बनना बहुत बड़ी बात है आप बन गए आपने इतने दसरतों के संगठ हमका भी काम कर लिया मुख्य मंत्री के रुप में भी इतना लंबा समय रहे चुके प्रधान मंत्री में भी दूबारा आ गए अब इतना काम पा लिया है अब तो थोड़ा बैठो आराम करो बहुत कर लिया यह उन्होंने मुझे कहा था उनकी वो भावना राजनीती के पुराने अनुभवों से थी लेकिन साथियों हम राजनीती के लिए नहीं राष्ट्रनीती के लिए निकले है हम तो छत्रपती सिवाजी महाराज को मानने वाले लोग है जब छत्रपती सिवाजी महाराज का राज़ा बेशेक हुआ तो उन्होंने ये नहीं किया कि अब तो छत्रपती बन गए सत्ता मिल गए तो चलो उसका आनू दलो उन्होंने अपना मीशन जारी रखा ऐसे ही उनसे प्रेणा ले करके मैं अपने सूख बैभव के लिए जीने वाला व्यक्ति नहीं हूँ मैं बीजेपी सरकार का तीसरा टर्म सत्ता भोग के लिए नहीं मांग रहा हूँ मैं राश का संकल पर लेकर निकला हुआ व्यक्ति हूँ अगर मैं अपने घर की ही चिंता करता हूँ तो आज करोणों गरीबों के घर नहीं बना पाता हूँ मैं देश के करोणों बच्चों के भविश के लिए जीता हूँ जागता हूँ जूचता रहता हूँ कि देश के करोणों करोणों बहनों बेटियों करोणों गरीबों का सपना ही मोदी का संकल्प है और इस संकल्प की पुर्ति के लिए ही हम सब सेवा भाव से दिन रात एक कर रहे हैं दस वर्सों में हमने जो हासिल किया साथियों वो तो एक बड़ाव मात्र है मंजिल तक पहुंचेने का एक नया विश्वास है अभी हमें देश के लिए कोटी कोटी भारतियों के लिए हर भारतिय का जीवन को बदलने के लिए बहुत कुछ हासिल करने का सपने है संकल्प है और उसके लिए बहुत से निरने भी बाकी है साथियों आज भाजपा युवा शक्ति नारी शक्ति गरीब और किसान की शक्ति को विश्षित भारत के निर्मार की शक्ति बना रहा है पहले लोगों को लगता था कि सरकारे बदलती हैं व्यवस्था नहीं बदलती हमने सच्चे अर्थ में सामाजिक न्याय की भावना से हर व्यवस्था को पुरानी सोच पुरानी एप्रोच से बाहर निकाला जिनको किसी ने नहीं पुछा हमने उने पूछा है इतना ही नहीं हमने उसको पूजा है आदिवाच्यों में भी सबसे पीछडी जनजातियों को पहले किसी ने नहीं पूछा हमने उनके लिए पीएम जन्मन योजना बनाई है लाखो विश्वकर्मा परिवारों को किसी ने नहीं पूछा हमने उनके लिए पीएम विश्वकर्मा योजना बनाई है रहेडी ठेले फुटपात पर काम करने वाले लाखो साथ्यों के बारे में किसी ने नहीं सोचा हमने उनके लिए पीएम सुवनिदी योजना बनाई है साथ्यों पहले की सरकारों ने महिलाओं के हितों के उनके जीवन में आ रही परिशानियों के भी कभी चिंता नहीं की अधार यहां बेटियों को गर्ब में ही मार डालने की कितनी विराठ समस्या थी हमने इसके लिए हमने सामाज एक चेतना साथ-साथ बुकड़े कानों दोनों का सहारा लिया पहली बार देश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसा एक जनान दोलन चला जिसका एक बहुत ही सार्थक प्रभाव हुगा हमने बालिकाओं के महिलाओं के पोशन पर विश्रस बल दिया हमने पोशन भियान चलाये ताकि गर्भवति महिलाओं को उचीत मदद मिल सके है स्वस्त महिलाई स्वस्त संतान को जन्म दे सकती है गर्भ के समय महिलाओं को उचीत पोशन बिले इसके लिए मात्रू बंदना योजना के तहएद सवा तीन करोड सधीक बहनों को सीधी मदद दी हमने सुरक्षी मात्रू तो अभियान के तहएद लगबग पांच करोड घर भबती मैलाओं को हेल्ट चेकप कया प्रयासे ही था कि माता और शिशु दोनों के जीवन पर पहले जो खत्रे रहते थे कोने कम किया जा सके 2014 से पहले महिला सुरक्षा को लेकर कितनी चिंताए होती थी हर कोई चिंतित रहता था हमने रैप बलातकार ऐसे अपरादों को संगीन अपरादों में फांसिक की सजा सुनिश्जित की ऐसे मामलों का तेजी से निप्टा रहा हो इसके लिए भी विशेश विवस्ताएं बढाई साथियों मैं देश का पहला प्रधान मंत्री हूँ जिसने सोचाले जैसे विशे को लाल कीले से उठा मैं देश का पहला प्रणान मंत्री हूँ जिसने महिलाओं के खिलाप अपशब्दों पर लाल किले से नाराज की व्यक्त की थी नारी गरीमा नारी सन्मान हमारे लिए सर्वो परी है मुझे गर्व है कि पर देश दस वर्षों में भाजपा सरकार ने महिलाओं का जीवन आसान बना लेकले हैं एक कदम उठाए है हमने दस करोड उजवाला गैस कनेक्शन दिया हमने चार करोड गर्ण मर्माए जिन में तीन करोड से जादा गर महिलाओं के नाम रजिस्टर हुए है हमने महिलाओं के नाम तीन करोड से जादा गर रजिस्टर करवा कर उनको घर की मालकिन मराया हमने दस करोड परिवारों की बैनों को पहली बार नन से जल दिया हमने 12 करोर परिवारों की बेहनों को टॉयलेट दिया और टॉयलेट वो चार दिवारी नहीं है इज्जत गर है हमने एक रुपे में सुवीदा सेनेटरी पैट्स की योजना शुरू की हमने 25 करोर से जादा महिलाओं के बैंक अकाउंट को ले हमने 30 करोर से अधिक मुद्रा लोन महिला लाभारतियों को दिये साथ क्यों बेहनों को आर्थी ग्रूप से ससक्त करने के लिए बेटियों को नोकरी करने में आसानी हो इसके लिए हमने अनएक कदम उठाए हमने सेल्फ एल्फ ग्रूप से 10 करोर बेहनों को जोड़ा हमने एक क और बहनों को लगपती दीदी बनाया, खादी को जो फिर से नया जीवन मिला है, उसका फायदा भी सबसे अधिक गाउं की बहनों को हुआ है, हमने प्रेग्रेंसी लीव को बढ़ा कर 26 हपते किया, पहले फैक्टरियों में या दूसरी जगों पर महिलाओं को नाइट शिप मे के लिए अलेक अर्चने थी, हमने सम कानुनों में सुधार करके उनको भी दूर किया, हमने परा मिल्टरी फोर्सिस में महिलाओं की बरती दो गुने से अधिक की, हमने सेनाओं के अग्रणी मोर्चों में महिलाओं की तैनाइत को सुरिश्चित किया, हमने साइनी स्कूल और मिल्ट्वी अकडेमी के दरवाजे बेटियों के लिए खोल दिये साथियों इसमार 26 जन्वरी को करता व्यपत भारत की नारी शक्ति से पुरे देश को प्रणणा दे रहा था साथियों आने वाले समय में हमारी माता और बैन और बेटियों के लिए अवसर ही अवसर आने वाले हैं मिशन सक्ति से देश में नारी शक्ति की सुरक्षा और ससक्ति करण का संपुर्ण इकोसिस्टिम बनेगा अब 15,000 महला सेल पेज़ गुप को ड्रोन पिलेगे ड्रोन दिदी खेती में फैक्या निक्ता रादि निक्ता लाएगी अब देश में तीर करण महलाए लगपती दीदी बनाई जाएगी पीम विश्व करमाय योजना से परंपरागत कला और शिल्प से जुड़ी बैने शसक्त होगी नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से बेटियों को सिक्षा और स्कील के मामले में सबसे अधिक फाइदा होगा गाउं के पांस ही बहतर स्पॉर्ट इंस्प्राइट्रेक्टर बने बेटिया हमारी स्पॉर्ट में कमाल करेगी साथियों आज जब मैं बीते दीश दस वर्सों कितर मनज़र डालता तो कितना ही कुछ याद आता है ये दस वर्स साहसिक फैसलों तुम दुरगामी निर्णों के नाम है जो काम सदियों से लटके थे हमने उनका समाधान करने का साहस करके दिखाया है आयोध्या में बग्वे राम मुलिर का निर्बान करके हमने पांच सदियों का इंतजार खत्म किया है गुजरात के पावागण में पांच सो साल बाद दर्म दोजा फैराई गई है साथ दसक बाद हमने करतारपुर साहम राहदारी खोली है साथ दसक के इंतजार बाद देश को आर्टिकल 370 से मुक्ति मिली है लगबख छे दसक बाद राज पत करतब्य पत के नए स्वरूप में सामने आया है चार दसक बाद आखिर कर वन रैंग वन पैंशन के मांग पुरी हुई है तीन दसक बाद आखिर कर देश को नई रास्टे शिक्षा निती मिली है तीन दसक बाद आखिर कर लोग सभा और विदान सभा में महिलाओं को आरक्षन मिला है तीन तलाइक की बुराई के लिए विरुद्दक कड़ा कानून मनाने का साहत भी हमने दिकाया है दसकों से नए संसथ बाद की जरुद मैसूद हो रही थी उसे हमने ही पुरा किया यह प्रत्येक भाद बाद कारकरता का सवभा क्या है कि वैसे अने एक सिद्धियों का निमित्त बन सके साथियों कोई भी देश हो वो अपना भविश्या तभी समार सकता है जब वो अपने इतिहास को सहच कर रखता है बीते वर्षों में भारत ने अपने इतिहास को सहचा भी है समारा भी है हमने नेश्टनल वार मेमोरियल का अंदरमाण किया हमने राष्टिय पुलीस मारक बनाई हमने अंदरमान में नेताजी सुभास और परम वीर चक्र विजेताओं के नाम पर दीपों का नाम करण किया हमने दांडी में नमक सत्यांगर का आधुनिक समारक का निर्माण किया हमने बावा साब आमबेडकर से जुड़े पंचतित को विक्सित किया हमने राची में बगवान बिर्शाम मुंडा की स्पृति में मुजम बनाया सरदार प्रटेल को समर्पित स्टेची अफिलिटी हमारे कारकाल में बढ़ी 31 अक्तुबर को राष्टी एकता दिवस हमारी सरकार ने गोशित किया 15 नमेंबर को जन जातिय गवरो दिवस के रूपे गोशित करने का आउसर हमें मिला 14 अगस को विवाजन विपिशिका दिवस के रूपे याद करने का निर्णे हमारी सरकार ने लिया 26 दिसंबर को हमने साहिब जादो के स्पृति में वीरिबाल दिवस गोशित किया 26 नमेंबर को संविदान दिवस गोशित करने का पैसला भी हमारी सरकार ने किया और 21 जुन को सयुंतर रास्टन इंट्रनेसल योगा डेभी हमारी ही सरकार के प्रयासों से गोशिक दिया साथियों विपक्ष के हमारे दल भले ही योजनाओं को पूरा करना न जानते हो लेकिन जूठे वादे करने में इनका कोई जवाब नहीं रहा है बावजुद इसके आज एक वाइदा करने से ये सारे राजनितिक दल गवराते हैं एक भी राजनितिक दल के मुझ से नहीं सुना होगा आपने जो वाइदा हम कर रहना इसका उजिक्र तक करने का उनमें सामरते नहीं है और हमारा वाइदा है विक्सित भारत का इन लोगों ने स्विकार कर लिया है कि लोग भारत को विक्सित नहीं बना सकते सिर्फ पर सिर्फ BJPSE पार्टी है NDAEASI गट है जिसने इसका सपना देखा है हम मिशन मोड पर भारत को 2047 तक देख जमाजादी के सोसार मनाएगा हम भारत को विक्सित देख बनाने के लिए काम कर रहे है हमने तीसरे टम में भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने का संकल पलिया है और ये मोडी की करण्टी है और जब मैं भारत को तीसरी आर्थिक ताकत बनाने के बात करता हूँ तो उसका मतलब भी बहुत गहरा है इसका मतलब है भारत के आर्थिक सामरिक और सांस्कृतिक सामर्थ का कई गुना विस्तार हम इसके लिए कितनी तेजी से काम कर रहें इसका हिसाब लगाना भी जरूरी है भारत को यहां करा याद रखिये भारत को वन ट्रिलियन डॉलर की अर्थिववस्ता बनने में लगबग साट साल लगे थे साट साल 2014 में जब देश ने हमें आउसर दिया तो ट्रिलियन मार्ग भी बहुत बड़ा लग रहा था लेकिन दस वर्सों में हमने अपनी अर्थि ववस्ता में ट्रिलियन डॉलर और जोड दिया एक के लिए साट साल दस साल में दो और जोड दिया जब भारत दुनिया की 11 नंबर की अर्थे बवस्ता सा और 11 से 10 पर आने में दम उखड़ गया उनका हम 11 से 5 पर ले आए आर्थे बवस्ता जब 11 नंबर पर थी तब इंफ्रा सेक्टर का बजेट सिर्फ 2 लाग करोड रुपी भी नहीं बन पाता था आज भारत पांचवे नंबर की अर्थे बवस्ता है तो भारत का इंफ्रा बजेट 11 लाग करोड को पार कर चुका इसी वज़े से आज गरीबों को एक करोडो घर बन रहे हैं आज गरीबों के घर तक पानी पहुंच रहा है आज देश में रिकोर्ड मेडिकल कॉलेज, अस्पताल, युनिवर्सिटीज बन रहे हैं गाउं तक की सडके बन रही हैं जब भारत दुनिया की टॉप तीन अर्थे ववस्ताओं में आएगा तो आप कल्पना कर सकते हैं कि विकास कारियों के लिए हमारे पास कितनी जाजा पूंजी होगी इसलिए भारत के तौप तीन एकोनोमी में आने का मतलब है भारत के हर परिवार का जीवन स्तर सुद्रेगा भारत के हर परिवार की आए बहुत अधिक बढ़ जाएगी भारत का पब्लिक ट्रांस्पोर्ट और आधुनिक बनेगा भारत में रोजगार के लिए नए सेक्टर खुलेंगे रोजगार के और ज्यादा मोके मिलेंगे भारत के हुआओं को भारत में फंडिंग के जादा से जादा आउसर आएंगे भारत के महलाओं को हर मोर्ते पर आगे बढ़कर रेत्तुरत करने का बोका मिलेगा हमारे किसान लेटेस्ट टेक्लोलोजी से जुड़ कर काम करेंगे लोगों की जीवन बहतर बनाने के लिए देश में परियाप्त संसाधान और आवशक विवस्ताएं मौजूद होगी साथियों मुझे खुशी है कि आज विक्सीद भारत अभ्यान की बागडोर भी भारत के युवाओं ने सबादी है पिछले डेड़ साल में विक्सीद भारत के संक्रप से जुड़े सुजाओं के लिए और लोगों ऐसा लगता होगा कि हम बात पता ऐसा नहीं है इस पर हम डेड़ साल से चुपचाप काम कर रहे हैं सरकार की मश्रिकों लगाया है और आपको जान करके खुशी होगी अब तक 15 लाख लोगों से जादा लोगों ने विक्सीद भारत कैसा हो रोडमेप कैसा हो इनिशेटिव कैसे हो नीतियां कैसी हो इसमें विचार भी मर्स हुआ है लोगों ने अपने आइडियाद दिये हैं और आपको जान करके और खुशी होगी इन 15 लाख मैसे आदे से जादा वो लोग हैं जिनकी उमर 35 से कम है पूरी युवा सोच के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं इन लाखो युवाओं ने विक्सित भारत का रूड मेप सुझाया है चाथियों युवा उर्जा से भरा हुआ भारत आज अपने लिए बड़े लक्ष ताय कर रहा है और जो लक्ष ताय करता हैं अपनी आखों के सामने उसे प्राप्त भी करता है हम 2029 में दोजार उनतीस में भारत में यूथ आलेंपिक के लिए तैयरी कर रहे है हम 2036 में भारत आलेंपिक खेलों के महजबानी करें इसके लिए काम कर रहे है हम 2030 तक हमारी रेल्वे को नेट जीरो टारगेट पर ला करके कार्मन मुक्त करने के दिशा में काम कर रहा है हम 2030 के बजाए अपनी टार्गेट डेट करें पात साल पहले ही पैट्रोल में 20 प्रतिशत इथिलोल ब्लैंडिंग का लक्ष भी हासिल कर लेंगे भारत 20-70 तक नेट जिरो के लक्ष को हासिल करने के लिए भी नीतिया बना रहा है इसका अर्थ है कि आने वाले समय में हमारे देश में अंगिनत ग्रीन जॉब्स बनेगी साथियों विक्सीद भारत वो नहीं होगा जिसका भविश्य भाक्य के भरोसे हो इसलिए दूसरे देशों पर भारत की निरवर्ता को हम तेजी से कम कर रहे हैं इसलिए हम देश के लिए बड़े लक्ष बना रहे हैं और उनके लिए योजनाबत तरीके से काम भी कर रहे हैं बविश में हम एक ऐसा भारत देखेंगे जिसे लाखो करोड रुपिय का खाद दे तेल भार से लाने की जरूत नहीं होगी हमारे पाम ओईल मिशन की मदद से बीते कुछ वर्षों में दलहन, तिलहन और स्री अंड के लिए विशेस नित्या बनाई हैं जिसे छोटे-छोटे किसानों को मदद हो रही है बविश में भी हमारे किसानों को इंसे बार लाब मिलेगा किसानों के बविश को सुरक्षित करने के लिए हमने देश के कोने केने में अमृत सरोवर अभ्यान भी शुरू किया आजहादी का अमृत महोत्सा हो हम बहुत कुछ कर सकते थे हम दिल्ली के अंदर को एक बड़ा ताबूत खड़ा कर देखके नाम लिखवा सकते थे आजहा जादी के अमृत वर्ष को जन अंदुलन बनाया और काम क्या किया तालाब बनाये हैं हर गाओं में जब तालाब बनते हैं वो किसान को सुरक्षित करते हैं शुद्ध पानी की गारंटी देते हैं जमीन उर्वरक बना देते हैं लंबे भविश को सोच करके ऐसे काम हम करते ह और इस अभ्यान के देश में अब तक साथ हजार से ज़्यादा नवे सरोवर बनाए जा चुके साथ हजार तालाफ शायदी किसी सरकार के नसीब में इतना बड़ा काम करने का सोभा जाया होगा यह सरोवर जल सुरक्षा सुनिश्चित करने में किसानों की मदद करेंगे के कारण देश रिन्योबल एनर्जी के खेतर में भी तेजी से आगे बढ़ रहा है बहुत जल्द भारत दुनिया का सेमी कंड़क्टर हब बनेगा और इसे पुरी दुनिया में नई कॉम्पूटिंग रिवोल्शन को भी भारत गती देने का निवित्त बनने वाला है साथियों भाजपां आज देश का एक मात दल है जो एक भारत स्रेश्ट भारत की भावना के प्रती इतना आग्रही भी है और इतना समर्पित भी है मैं पिछले माहिने के अपने अनुभवों को भी भूल नहीं सकता इस दोरान मुझे भगवान सी राम से जुड़े कई स्थानों में प्रमण करने का आउसर मिला मेरे ग्यारा दिन का अनुष्टान चल रहा था उस अनुष्टान के दर्वियान मैं नासिक, लिपाक्षी, त्रीप्रयार, शीरंगम, रामेश्वरम, धनुष्कोडी मैं इन जगों पर एक सामान नसाधक के दोर बगाया था इस दोरान मुझे दक्षीड भारत के वीविन्दक शेत्रों में लोगों से जो नहीं मिला आश्रिवाद मिले मैं उसका शब्दों में बयान नहीं कर सकता हूँ और पॉलिटिकल पंडितों के परामिटर में कभी आद भी नहीं सकता है जिए जब मैं सडकों से गुजर रहा था लोग अपने बचन से अपने भावों से मुझ पर अपना शिर्वाद बर्चा रहे थे इस दोरान मुझे कंब रामायन का पांट सुनने का आउसर मिला यह ठीक उसी जगे पर हुआ जहां महान कभी कंबन ने आट सो वर्स पहले अपने रामायन की रचना की थी अब कल पना कर सकते हैं उसी स्थान पर बैठ करके जो मैं कंब रामायन सुन रहा था उस भाव विश्व को मैं ही अनुभव कर सकता हूँ यह कैसा धूख छन था जिसमें एक भारत स्थेश्ट भारत की भावना पुरी तरह समाहित थी मुझे भी इस बात है कि आप सभी ने भी कमधिक मात्रा में इसे मैसूस किया होगा हम हमेशा विपिन्द तरुके से देश वाचों को करीब लाने का निरंतर प्रयास करते हैं एक ता के सुत्र में बांदने के लिए हमारी कोशिच रहती है जाए संयूत राष्ट में पहली बार जाकर के कोई तमील में बोलता है जगत गुरु बस्वेस्वरा का संदेश दूर दूर तक पहुंचाने के लिए हम लेके जाते हैं काशियर्य तमील संगमम कायोजन हो काशियर्य ते लुकू संगमम कायोजन हो या फिर B.H.U. में सुप्रम्रम्न भारति के नाम पर चेर की स्ठापना हो हम G20 करते हैं तो भी देश के कौने कौने में जाकर के करते हैं हम विश्वके में हमान आते हैं तो दिल्ली कोई देश नहीं मानते हैं, हम हर राज्य में ले करके जाते हैं, हमारे राज्य भवनों में हर राज्यों के स्थापना दिवस बनाये जाते हैं, कोई भी राज्य भवन होगा, नागालेन का भी वहां स्थापना दिवस मना जाएगा, और गुजरात का भी मनाये ज एक भारत स्रेज्ट भारत की भावना हमारे दिल के बहुत करीब है इसे मजबूत बनाने के लिए हम काम करते हैं साथियों एक भारत स्रेज्ट भारत की भावना हमारी गवननेंस में भी दिखाती है हर छेत्र के विकांस पर हमारा पूरा फोकस है नौर्थ इसका उदहन आपक हम वोट और सीटों के हिसाब दे काम नहीं करते हैं मेरे लिए तो मेरे देश का हर खोना समुरुद्ध हो, विक्सित हो यह हमारा भाव है आच्चाय सियाचिन हो यह पिर देश के आकांची जिले हो कोई हमसे दूर नहीं है वो गाउं जिने पहले आखरी गाउं कहा जाता था हमारे लिए देश के वो पहले गाउं बन गए और मैरे सारे केमिनेट के मंत्री उन गाउं में रात बिता कर गया है कुछ मंत्रियों को तो माइनस फिप्टिन डिग्री में रात को रुकना पड़ा वहाँ क्योंकि हम आत्मसाथ करना चाहते हैं हमारे लिए देश का हर हिस्सा महत्वपूर्ण है हर हिस्से पर हमारा फोकस है साथ क्यों जो भी राजरिती में दिल्चर्पी रखता है और जिसके लिए रोगतांतर की मुल्य प्रमुक रहते हैं वो भी अगर न्यूट्रल है तो पब्लिक लिए हमारी प्रस्वचा करते हैं न्यूट्रल नहीं है तो खानगी में तो करही देते हैं इसकी एक बड़ी बज़े है हमने समय के साथ खुद को सकारत पकता के साथ बदलने का प्रयास किया है हमने अपनी राजनितिक व्यवस्ता को नए और आधुनिक वीचारों के लिए खुला रखा आजादी के बाद वर्षों तक जिन्होंने हमारे देश पर साथन किया उन्होंने एक व्यवस्ता बना दी थी उस व्यवस्ता में कुछ बड़े परिवारों के लोगों को ही सप्ता के केंदर में रहे उनके आज़ पास रहने वाले लोगों को ही राजनितिक ताकत मिलती रही एहम पदों पर परिवार के करीबियों को ही आगे बढ़ाया गया हमने इस व्यवस्ता को भी बदल दिया हमने नए लोगों को मोका दिया कि वो हमारी व्यवस्ता का हिस्ता बने और प्रणाम ला करके दिखाएं इससे व्यवस्ता में नयापन आया और इसका लोकतांत्रिक स्वरुप कायम रहा हमारी केबिनेट में रिकोर्ड शंगे में नौट्सिश के मंत्री है लागा लेंड चे पहली बार एक महिला राजसभा ने सांसद बन गई है हमें गर्म है कि हमने पहली बार त्रिफुरा के मंद्ध व्यक्ति को काउंसिल अब मिनिस्टर्स के अंदस दान दिया है पहली बार हमारी सरकार में अरुनाचल प्रदेश को कैमिनेट मिनिस्टर मिला पहली बार गुर्जर मुस्लिम को राजसभा के लिए नॉमिनेट किया गया हमारी सरकार में गोवा से कैमिनेट मंत्री बनाया गया हमें गर्म है कि हम बीजेपी के एक ऐसी संस्कृति का हिस्ता है जो मंत्राले में रिकॉर्ड OBC प्रतिनी दित्व सुनिशित किया जाता है हमित भई ने इसका पिस्तार से बनान किया इसले में जादा है उसके पर नहीं कहना चाहता हूं साथ ही हमारी सरकार सब के लिए सब का साथ सब का विकास हमारे काम से ही चलगता है हमें गर्व होता है जब करतार पूर सहाब कोरिडोर के द्वारा लाख